हारा जे देखों हों आपका करना inverse of matrix by elementary operations ठीक है inverse करना आपका A inverse ओ किमे करना आपका पहला starting देवीच लेलो A is equal to I A ठीक है then एथे की लिखें मैं use only row operation यूज करने या जो operation elementary operation आपका पिछे में तानू पहली वीडियो चु दस्यावा की करना एथे आपका एथे की अपका आपका लिखें या जेडाा operation एते लगें वही वला एदे लगूगा ए आपका एज़ेती लिखांगे एंडे जोदों है identity बण जूगा ताह एथे जेडी matrix बणूँओ inverse होगी ठीक है फोर एक्जम्पल साटेको ए गी बन आहा अपपा ए इन्वर्स को फाइंड आउट करना ए गी लाले ए ए इस इकोल डू आई है एसा डास या लिख ले आपपा आई होगी आइडेंटिटी ए होगे आपने को इत्थे आप ओपरेशन लगा के एनू बना ना देखो आ वन हैगा एनू 0 के में बना आवाँगे R2-2R1 आ ओपरेशन लगाया एथे सेम आही ओपरेशन आसी एत्थे लगाया R2-2R1 फिन आगया R2-2R1 साटेको किन न रहा गया 1 नी रहा गया ठीक है एसकर एमें लगांदे लगांदे आसी अलिमेंटरी ओपरेशन एत्थे आपपा की बना आली आइडेंटिटी बना ली एडेंटिटी बनेगी A as it is A वाला A as it is रखिया जो आवला आगया जाटा की बनूगा A inverse बनूगा सिमिलरली जी आसी A is equal to AI लिख देया देन असी A वाले नूँ A लिख लणी या जेडी दिती होई या आवली A as it is A दी फॉर्म च लिखी जाओ आइडेंटिटी लिखके एनूँ असी आइडेंटिटी बना ना बट सिरफ कॉलम ओपरेशन यूज करने जिवें आसी पिछे सा आइडेंटिटी नहीं बन दी मालों पूरी दी पूरी रो या कॉलम जीरो जीरो बन जल दी है जड़ेंस आड़ा इंवर्स एक्जेस्ट नहीं कर दा ठीक है